मुझे समझ में आ गई ही, जस्वन जी इतने ही एक बेहरोड में आ गई रिष्टा ही अलग है समपरखी अलग है एक दूसरे के साथ बातचीत ही अलग है और कोई आप के बीच में आ जाए तो आप की प्याप की बात को समझे कि मालुमने एक दूसरे को कौन से गाली दे रहे हैं गुसा कर रहे हैं क्या कर रहे हैं परन्त जो आपको अच्छी तरह से जानता है उसको यह समझ में आ रहे कि इंकी प्यार की भाशा है अलग ही किसम के लोग इसलिए जब मेरे को यह कहा कि मोहित को अपने कुछ टिकिट दे के लड़वाना है मैंने का मोहित तो इतना अच्छा भला बच्चा है क्या इनको अभी तो सीखना पड़ेगा इनसे तब यह सीख जाएंगे कि यह किस तरह के से रिष्टा बनाते एक दूसरे से तब तुम्हारा समय आ जाएगा मोहित तुम उसकी चिंता मत करना आज के इस मंच पर बैठे हुए और मुझे यहां के बता है आप लोगों में कितना जोश है यह सब कुर्सियों में बैठे है आज दिन भर मैंने एक भी जो जहां दो तीन जगे पर होके आई हूँ कोई भी एक कुर्सी पर बैठा वो नहीं मिला आप नहीं अच्छी तरह से बिगाड़के रखा है सबको और इतना जोश दिखा इतना जोश दिखा कि मुझे तो विश्वास हुआ कि वो लोग जिनके हां से मैं गुजर के आ रही हूँ वो तो अच्छी तरह से जीतने वाले है यह थोड़ा सा आप लोगों के किसम का जो काम होता है वो यह दिखाई दे रहा है तो मुझे एक देफा आप दिखाईए कि वाके में वह अंदर की बात है जोड़ार नारा मेरे साथ भारत माता की थोड़े से हाथ उठाने में कंजूसी मत करना दो दिखे मेरे लिए बारत माता की येस भारत माता की केंद्रिय संस्यद्रिय बार्ट की सदस्य बहन हमारी सुधा जी हर्याना के दिखज नेता जिनको बहुत सालों से और छुटपन से इपक्ट मेरे साथ राजमता साथ के साथ जगे जगे पर जाते हुए जगे जगे पर मिलकर लोगों के बीच में अपनी बात रखते हुए ऐसे नेता राम विलास जी आपको यहां देखके मुझे बहुत खुशी हुई बहुत दिन बाद इस जस्वन के बहाने तुम आप से मिलने का मौका मिल गया हर्याना के मंत्री श्री बनवारी लाल जी श्री ओम प्रकाश जी और हर्याना के अला धक्ष उमेद भाया जी किरन जी और आप हम आप सबके हम सबके लाडले प्रत्याशी डॉक्टर जस्वन जी ने ने ऐसे नहीं चले मुझे आवाज सुनी है यहां से नहीं आप तुम लोग चुप रहा हूं मैं जो वहां से सुनना है यह बहुत आराम में बैठे हुए हैं फ्री में सबके भाशन हो गए हैं और आराम से बैठे हुए हैं मुझे आपकी आवाज सुनी है क्या डॉक्टर जस्वन ये है बात मेरे को यहां के लोगों ने बताया था कि यहां के बहुत परिशान लोग हैं यहां की राजनेतिक परिस्थिति सब दूर से बहुत है कैसी अलग है अलग सबसे है क्योंकि यहां ऐसे डॉक्टर जस्वन आप लोगों के बीच में खड़े हैं जो मेरे साथ मेरे सहपाटी सहभागी मेरे कैबिनिट के अंदर मेरे साथ काम करने वाले ऐसे व्यक्ति जो दो टूक शब्दों में सबको अपनी बात वो छिपाते नहीं है जो है वो आपको सबको दिखाई देता है कोई बात चिपी हुई नहीं होती है ऐसे व्यक्ति को कैबनेट में रखके उनसे काम कराने का मुझे मौका पिछली सकरकार में हमारे स्किल डिवेलिप्मेंट के मंतरी श्रम के एसाई के तक्निकी शिक्षा को संभालने वाले डॉक्टर जस्वंत यह आपके सामने फिर से हम लोगों ने टिकेट इस बार दिया है और मुझे ये विश्वास था कि इस बार अगर आपको यहां ये जान साफ करवाना है बैरोड को फिर से जिन्दा करना है और बैरोड के अंदर जो जो काम अपन लोगों किये थे उनको फिर से संभाल के जनता के बीच में फिर से लाना है तो फिर आपको एक ऐसे व्यक्ति की जरूवत है जो आपके लिए बिच्प के बिना Force के बि इसे व्यक्ति को ढूणने में थोगा समय लगता ही ऑग यह यह पर आपकी यहां तो है रेडि मेड माइक बंद करने को कहूंगी मैं अभी एक मिट में एक तरीके से ही मानिया आप लोगों को डील करने को अलगी मामला होना है कोई प्यार से बतेगा तो तो उपर सिर्पे चड़ जाओगे रखो बंद माइक आपको मैं बताओं कि जब यह मंत्री थे तो जो इस देश के अंदर पहली बार हुआ राजस्तान के अंदर स्किल डिवेलिप्मेंट का एक सबसे बड़ा यूनिवर्सिटी अगर कहीं लगा है तो सबसे पहले राजस्तान के अंदर लगा और वो यह डॉक्टर जस्वंत की वज़े से लगा यह मेरे को हमेशा यह कहते थे कि हमारे इतने सारे बच्चे बेरोजगार हैं उनको नौकरी देने का जो लोग हम लोग सरकारी नौकरी के द्वारा दिलवा सकते हैं उनको तो अपन लोगों ने दिलवाया परन्तु आज ओपर इस्तितिया है स्टेट के अंदर उसमें यह ज सोचा और सोच करके हमने यह तैय कर कर दिया कि आई टी आए खड़ा करें जगे जगे पर हमने यह सोचा कि स्किल डिवेलप्मेंट को बच्चों को पकड़ पकड़ के उनको अलग-अलग चीजों के बारे में सिखाएं इलेक्ट्रोनिक्स हैं दो-दो साल के कारिक्रम नहीं ख मुझे बड़ी खुशी है कि अलग-अलग जगे कर उपर हम लोगों ने यह मेले किये आपको याद हो गया रोजगार मेले यह नाम से हैं पहचाने जाते थे और उन रोजगार मेलों के द्वारा हम लोगों ने करीबं 15 लाख ऐसे बच्चे थे जिनको नौकरी देने का सेल् इंप्लॉइड होने का हमने एक बहुत बड़ा मौका दिया मैं इनको धन्यवाद देना चाहती हूं क्योंकि घूमें जगे जगे गए रोजगार मेलों में गए जगे जगे लोगों को प्रोच साहित किया और हमारी मदद सरकार की मदद की ज़्यादा से ज़्यादा लोगो उनकों ने करीबं 15 लाख लोगों को नौकरी देने का काम किया हमारे यहां उस समय में कोई पेपर तो लीक नहीं हुआ नहीं हुआ हमने वादा किया था कि हम बेरोजगारों को दो साल के लिए भटा देंगे क्योंकि अगर वो पड़े लिखे हैं तो जब तक उनको नौकरी नहीं मिल जाती जब तक उनको कोई सहरा नहीं मिल जाता तब तक अगर वो अपने माबाप के पास और उनके घर में रह अगर्या मुझे याद है कि जब यहां काम आया कॉंघरिस आसी तो उन्होंने भी मदा किया था बेरोजगार को बट्ठा देने का मैं डाउक साल से पूछ रही थी कि आपकरी हाँ बेरोजगारों को बट्ठा मिला कि नहीं मिला ऑकता है आउए बाट साहर साल नहीं मिल सकता पेर में चोटाई है और आप इन लोगों को कह रहे हो के भाई बेरे मेरे को कुछ करने के जरूप नहीं है तुम लोगों करना पड़ेगा न engaged you आपको करना पड़ेगा, आपको भी जाना पड़ेगा, ये भी आएंगे, हाफ हाफ में मिलना पड़ेगा, बेरोजगारी का भत्ता, बेरोजगारी का भत्ता नहीं मिला, अरे हमने साड़े साथ हजार करोड करजा माफ करने का काम किया, मैं अभी देख रही थी, करीबन 27 लाग किसानों के बीच में ये पैसा बटा, और आपके इस बहरोडी बहरोड विधान सबा के अंदर, 11,500 किसानों को, ये फाइदा मिला, और मैंने खाली बात नहीं की, आपको सर्टिफिकेट देने का काम किया, कि भाया तेरे माफ हो गए हैं, अब और लोन ले सकते हो, आगे काम कर सकते हो, ये आपको पर्चे के द्वारा, एक सर्टिफिकेट के द्वारा, दसकत करके, आपके हाथ में देने का काम किया, किया कि ने किया, किया था ना, अब यहां तो पांच साल, चार साल कोई काम नहीं दिखाई दिया लूट, पाठ, भरष्टा चार साब लोगों को फ्री में छोड़ दिया जो नेता थे, उन लोगों को सब को हर इलाके के अंदर छूट मिल गई थी, कि तुमको जो करना करो उन लोगों ने किया मैं खाली ये पूछना चाहती हूँ आप लोगों से, जब इनने कहा कि आपकी गिंती सुखाई पहरी दफ़ा, इतने पड़े लेके बैठे हुए यहां, पप्पू जी आए और उन्होंने कहा एक, दो, बने, दस तक आपकी गिंती सिखाई आपको दस तक गिंती सिखाई के आपको ये भी बोल दिया, कि चिंता मत करो हम आपके सब लोन सब लोन माफ कर देंगे अरे चुनाओ के रिजल्ट आए तो मैं सब लोगों के बाद वाफिस गई छे मेने के बाद, क्योंकि गौरवयात्रा करके सब को बताया था कि क्या क्या काम किया है उसके बाद यह हुआ तो मैं उनके बास गई मैंने का क्या हुआ भाई, क्यों, ये क्यों किया तो मैं इस तरह बोलते साब, आपने थो हमको बड़ा सा सर्टिफिकेट भी दे दिया हमारे लोन माफ कर दिये हमने सोचा कि सब सरकार ही यही काम करती है हमको क्या लगा कि एक सरकार जूट भी बोल सकती है इसलिए हमको लगा कि आपने तो इतने सारे लोन माफ कर दिये जो बचा कुचा है यह सब पूरे माफ कर देंगे तो हमने एक दफ़ा के लिए विश्वास कर दिया पांच सार निकल गए इस विश्वास में आप लोगों को पेपर लीग, पेपर लीग 19 बार पेपर लीग अगर कहीं हुआ है तो वो राजस्थान में हुआ है कितनी गलत बात है कि हमारे बच्चे जिनके लिए इतने सारे माबाप यहां बैटे हुए हैं, उनके दिल में कितनी टीस होगी, वो सब यह सोच रहे थे कि हमारा बच्चा बड़ा हो गया है पढ़ लिख गया है, हमने उसको कॉलिज से निकाला है, हो सकता है कि अब उसको नौकरी मिल जाएगी, तो हमारे भी हाथ मजबूत हो जाएंगे, पर उन्तु नहीं हुआ, उन्नीस बार पेपर लिखों के पेपर कैंसल हुए, बच्चे पेपर में बैट नहीं सके, और उनकी हालत क्या हो गई है, अब आप होने देंगे, और किस तरीके से हमारी ये कोशिश होगी, कि हमारे बच्चों को हम मजबूती दे कर सही तरीके से पेपर के लिए बिठा कर, उनको वहाँ से निकाल कर सरकारी नौकरी देने का काम हम करेंगे, ये जरूरी है, आपने कुछ नहीं किया, कोई रोड नहीं बनाएं, कोई गौरवपत नहीं बनें, कोई स्कूल नहीं थे, जो स्कूल थे, उनके अंदर टीचर नहीं, जो अस्पिताल हैं, उसके अंदर डॉक्टर नहीं, अब डॉक्स भाप अच्छी तरह से जानते हो, कि हर पंचायद के उपर अपने गौरबपत बनाये की नहीं बनाये बना था अपने आप ये भी जानते हो कि जो स्कूल अपने पंचायद हेड़कौर्टर पर बनाया वो जीरो से लेके बारा तक का स्कूल था उसके अंदर कंप्यूटर भी था और टीचर एक से लेके उपर तक थे कि नहीं थे प्राचार्य था सब कुछ था आप लोगों ने मेरे से ट्रॉमा सेंटर मांगा आप लोगों ने हॉस्पिकल्स के बारे में बात की और मैंने यही कहा कि वो ही खड़ा करेंगे जिसके अंदर पूरे के पूरे डॉक्टर्स हम रख सकेंगे आपका कोई ऐसा नहीं था जहां डॉक्टर्स खाली थे आज स्कूल है तो टीचर नहीं और अस्पताल है तो डॉक्टर नहीं और स्कूल्स की क्या हालत है वो भी आप लोगों ने अच्छे तरह से देख लिया है बिजली का अच्छ गंटे 20 घंटे घरे लू और किसानों को मिलती थी उनकी 5 और 6 घंटे बिजली आज इतना बड़ा करजा जो करजा हमने खतम कर दिया था सरकार अगर अपनी सेकंड टाइम आती तो मैं आपको यह बता सकती हूं कि बिजली के दाम बहुत कम हो जाते परंतु जो करज हमने खतम कर दिया था उस करज को फिर से 95 घंट करोड तक ले जाने का काम इस सरकार ने किया है बताओ भाई फिर वोई मुसीबत और उन्हें क्या कह दिया आपको कितने भोले-बाले लोग हो वैसे बहरोड के लोग तो भोले-बाले होने नहीं चाहिए पर आपको बिजली माफ कर रहे हैं सर चार्ज पे आपके साड़े 56,000 करोड आपके आपसे लिया और आपको कह दिया कि सो यूनिट माफ कर रहे है आप तो बहुत खुश परंतु आपके एक जेब से लिया पैसा दूसरे जेब में डाल दिया उनका कुछ नहीं गया जो भी है व हम लोग दिया करते थे आज आप देख लो कितने घंटे में मिलती है ट्रांसवरमर मिलता है मिलता है ट्रांसवरमर बहातर घंटे भूल जाओ बहातर दिन में नहीं मिले क्यों क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है जब पैसा नहीं है तो करीदेगे कहां से बिजली की जब जर चल रहा है मजा है यह तो बारात है और यह बारात में चलता जा रहा है परन्तु जब बैठके आखना शुरू हो जाएगा तब मालूम पड़ेगा कि इन कि तरीके से चल कपट के साथ आप लोगों के साथ वियुवहर किया है भारती सम्क्रदी जनता बाई पार्टी जो है वो वो ये काम नहीं करती है बहारती जनता पार्टी के और आज मैं आ रही हूं डॉक्टर राम प्रताप हो चाहे अभी शेख हो चाहे डॉक्ट साब हो एक भी हमारा व्यक्ति ऐसा नहीं है जिसने किसी के जेब में हट डाला है मुझे गर्व है ये कहते हुए कि हमारे लोग ऐसे लोग हैं जिन्होंने लोगों की मदद की उनकी सेवा की परंतु कभी उनको परिशान करने का काम नहीं किया ये अपने आप में बहुत बड़ी चीज है और आजकल की दुनिया में मिलता नहीं है यहां आपके हैं एक बहुत स्कूल के अंदर बच्चों को खेलने के लिए मौका मिलेगा उसके बाद अपने नौकर के नाम से एक फर्म बनाई फिर भी आप लोग नहीं सोचे उसके बारे में क्या हो रहा है फिर इस फर्म से सरकारी स्कूल को ढ़ाई गुणा दाम पर क्रिकेट बैट बॉल हेलमेट फ एक बता रही हूं एक ऐसे तो मालूमने कितने हुए हैं जिसके बारे में आप लोग अच्छे तरह से जानते हो अब यह पूरा नाटक आपने देख लिया एक साल का नाटक मैं कह रही हूं कि अगर वाके में आपको जंता की चिंता होती तो यह चार क्या पांच साल तक यही अच्छा काम किया है तो काम बोलता और जंता आपके पास अपने आप ही लाइन लगा के खड़ी हो जाती है परन्तु आप कुछ समय के लिए लोगों को ठंक सकते हो थोड़े दिन बाद सब लोग उस चीज़ को समझ लेते हैं और जब समझ लेते हैं तो फिर छोड़ते नह ही है इसलिए डॉक साफ मुझे अभी चंता करने की जरुवत नहीं है मुझे मालूम है कि ये जंता बहुत समझी बूजी चंता है ये चारों और से हर्याना से तो घिरी है ही है और आगे आगे दिल्ली बैठा है तो ये सब लोग ऐसे लोग नहीं है वो जानते हैं कि अपना आगे बहरोड के अंदर जोरदार तरीके से जीत करके वापिस लाने की कोशिश अपने को करनी है मुझे बहुत खुशी है और मैं याद दिलाना चाहूंगी भाई साब कि आपने क्या क्या होता है कि अपन लोग जो है ना अपन भूल जाते हैं इन चीजों को अपने लिए अच्छी अच्छी बाते होती हैं पिर उसके बाद अपन भूल जाते हैं मैं आपको ये कहना चाह बैरोड के अंदर अनुबंद जपानी के साथ कुरियन के साथ हम लोगों ने किये थे हम यह चाह रहे थे कि आई टी आए अगर कोरियन कंपनी और जपानी कंपनी के साथ हो जाता है तो हमारे ट्रेड की आई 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 टी आई बनाने का काम हम लोगों ने किया, बेरोड में स्टेडियम का निर्मान हुआ, हर्याना बॉर्डर से लेके डिंडर से और मंडल तक आपका सड़क बना, इसी तरीके से मांडन को उपतेसिल बनाया, हर गाओं में गौरबपत बनाया, और हर प प्राजस्थान कनायाल का प्रोजेक्ट अगर बन जाता है, तो एक ऐसा बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बनेगा, जिसमें चम्बल का पानी 13 डिस्ट्रिक्स को पीने के लिए, सिचाई के लिए और इंडस्ट्री के लिए काम में आ जाएगा, एक ऐसा कारिकरम हम लोगों ने हम ने हाथ में लिया, हमने ये कोशिश की कि उसके द्वारा, और स्पेशली आपके लिए, क्योंकि मैं जब भी यहां आती थी, इंडस्ट्री के नाम पे आती थी, तो यहां वो इंडस्ट्री वाले यही रोते थे, कि हमारी इंडस्ट्री के लिए कोई पानी ने है, बिना करने के लिए हम लोगों ने सोचा था कि पानी यहां तक आएगा तो पीने को तो मिली जाएगा साथ में इंडस्ट्री के लिए भी मिल जाएगा और उसका फाइदा हमारे बच्चों को हजारों की तंका में मिल जाएगा परंतु यह इतनी बड़ी स्कीम को इन्हों ने राजन बनाने का काम करें, अरे हो जाएंगे, हो जाएंगे, देखा जाएगा, हम लोगों ने ऐसी राजनीती नहीं किये, एक प्यार की राजनीती किये, जिसमें 36 के 36 कौम को साथ लेके चले, कभी भी आपके आँक में आसू हुआ, तो उसको पहुचने का काम, हमारी खुशी, तो आपके मुस्कान में है, आप हस्ते हो तो हमें अच्छा लगता है, हमें और किसी चीज़ की जरूरत ही नहीं है, दोड़ेंगे, भागेंगे, करेंगे, सब कुछ करेंगे, खाने के लिए नहीं, आपके प्यार के लिए, इस परिवार को मजबूत बनाने के लिए, और इस भ परिशान कर रहा है, वो है हमारे महिलाओं के साथ जिस तरीके से व्यवहर हो रहा है इस राजस्तान के अंदर, वो ठीक है, हम रोज आके आप लोगों को से कंप्लेंड नहीं करते हैं, पर तो आप अगबार उठा के देख लीजिए, तो आपको देखने को मिलेगा, किस किस इसकाद क्या उमर की बच्चियों के साथ गैंग रेप हो रहा है, किस तरीके से अत्याचार हमारी महिलाओं के साथ हो रहा है, अगर हमारी महिला अपनी बेटी को भेजती है, कॉलेज या स्कूल, तो दिल धड़कता है जब तक वो बच्ची वापिस घर नहीं आती, ये किस इसके बारे में कुछ कर भी नहीं रहें, उननीस हजार से ज़्यादा हमारे किसानों की जमीन कुड़क हो गई है, तीन सो पचास किसान आत्म हत्या कर बैठे हैं, और मैं तो आपको यही कहना चाहती हूँ कि ये जो सब काम हो रहे हैं न, खाने पीने का, इसको अगर कोई सा साथ कंदे से कंदा मिला कर रह सकता है, तो वो है ये जस्वंत यादव, हाँ, कभी-कभी थोड़ा अखड़ बोलता है, कभी-कभी ऐसा लगता है कि हो का फस गए, परंतु दिल का बहुत अच्छा है, और जब आपका है, तो आपके लिए पूरा करने को तयार है, ये मैंने जिन्दा बोद, वसंद्रा राजे, मैं किसके हाथ में दिखाई नहीं देना मेरे को, दिखाओ भए, तो मैं आपको यही कह रहे थी, मैं इसके थ्रू आप लोग सब को समझी हूँ, मुझे समझ में नहीं आता था कैसे लोग हैं, अब समझ में आ गया है, कि दिल का तो दिल तो पिगल जाता है, एक मिनट के अंदर दिखाते हैं, दिखाने के लिए तो बड़े शेर हैं सब के सब, प्यार तो प्यार करने में एक मिनट में हो जाते हैं, अच्छी तरह से प्यार कर लो उनको तो सब अपने ही हो जाते हैं, तो कोई हैं यहां बैटे हुए सब के सब ऐ करेगा याद रखना कि जो भी काम अपने दिये थे उसको व्याब तो बंद करने का या उसका नाम बदलने का काम इस सरकार ने किया था अब धीरे धीरे लोगों को समझ में आ गई है जल स्वाबलंबन अगर हो जाता तो आपके ये पानी की जो कासिबत है वो आदे से ज्यादा निपट जाती है आज के दिन इन सब चीजों को ध्यान में रखने की जरूरत है मैं आज इतना याप लोगों के बीच में कहने आई हूं मुझे बड़ी खुशी है कि बहरोड की जनता इसके बहाने मेरे को दर्शन करने को मिल गए क्योंकि मैं मानती हूं कि जहां भी जाते हैं इसलिए बर्शरी बाबा की तो मुझे है याद उनके बिना तो कुछ होता नहीं है यहां और मेरे लिए भी तो बर्शरी बाबा के तो जह है अपन करेंगे करेंगे परन्तु पहले भगवान को बांधने की जरूरत है उसके बाद हमारे संत महत्मा हमारे साथ देते हैं और हमारे तो देखो हमारे तो कितना अलग है आप लोगों का कि आपके सांसत भी रह चुके हैं और आगे चलके हमारे एमेले साहब भी बनेंगे यहां और क्या मालूम उसके और आगे कहा क्या कहा कहा पहुँच जाएंगे कि तो सबसे पहले तो इश्वर उसके बार हमारे संत महात्मा उसके बार ये 33 कोटी देवी देवता जो सामने बैठे हुए हैं एक दफा ये सब बन जाएंगे तो मुझे तो विश्वास है कि ये जस्वंत यादव को जिताने का काम इतनी बड़ी ताकत क्या नहीं कर सकती कर सकती के नहीं कर सकती इतनी बड़ी ताकत कर सकती है न हाँ तो फिर मेरे साथ एक दपा जोर से बर्तरी बाबा की जै बोलो बर्तरी बाबा की जै वर्ट्री बाबा की मारा जी मुझे बहुत अच्छा लगा आप यहां आ गए यह सब मंत्री लोग हर्याना से यहां आ गए यह सब सुधा जी जिनके साथ टेबल पर बैठने को मिलता है वो उस तरफ बैठती हूं पर हमारे बीच में कोई नहीं साम बहुत अच्छा ही वह हूं और मेरे साथ आप एक और नारा बोलेंगे जै जै राजस्तान की बहुत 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 मेरा धन्यवाद बहुत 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 मेरा प्यार और अब अपन मिलेंगे कुछ दिन बाद जब मुझे विश्वास है कि आप इनको जिता के भेजोगे एक मिट एक मिट एक मिट अब मैं आप से तो मैंने पहले भी किया है मैं आप से बिना पूछे तो करती नहीं हूँ पिछले बार आपने नहीं किया था इस बार मुझे देखना है यह माला मेरे हाथ में हाँ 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 वह हाँ हाँ वह ही मैं कह रही हूँ माला मालूब पढ़ गई थी ना तो इस बार कहीं नहीं ना तो टूटने वाली है न कुछ आपके प्यार से पहनाओ तो बोलो पहनाओ तो रात उपर करके बताओ हां कि ना है लेजी पना कर रहे चलो इदर जिता के बेजने का काम आपका है यह आपके घर घर आएगा आपके पास घुमेगा आपके वोट लेगा और आपको प्यार देगा और काम में कोई कमी नहीं छोड़ेगा यही विश्वास के साथ मैं आप लोग सब को बहुत सारा प्यार बहुत सारा प्यार देखे हैं से निकलूँ अन्यवाद सब्सक्राइब